हेलो दोस्तो कैसे हो आप I hope कि आप सभी अच्छे होंगे लक्षमी विलोगर में आप सभी का स्वागत है दोस्तो कैसे हैं आप जरूर कमेंट करके बताना दोस्तो आज मैं आप लोगों के साथ सेर करने जा रही हूँ अपने तरीके से हैंकी टैप हमारे टाइम पे कैसे करते थे वो मैं आप लोगों के साथ सेर कर रही हूँ तो यदि आपको मेरा तरीका अच्छा लगे तो लाइक, सस्क्राइब और सेर करना चैनल पे नियू आए हो तो और पे क्लिक करके बेल गंटी प्रेस करना और ताकि मेरी हर वीडियो आप लोगों के पास पहुंच जाए तो मैं आज आप लोगों के साथ सेर कर रही हूँ हैंकी टक कि हैंकी हमारे टाइम पे किस तरह तांगते थे और अब तो मेरा पर्स होगे बैग होगे हैंकी उन में रखते हैं लोग लेकिन हमारे टाइम पे हंकी टांगते थे लोग और अब मैं आपको दिखा रहे हूं तो आज मैं करने जा रहे हूं हैंपी टैक और दोस्तों ये हमेरे अध ME हैंकी मेरा ये टाउल वाला जो हैंपी होती है वह येतक को to iskovol बोला था हैंकी टेक करना तो मैंने मैं अब मैला भूत पहले बोला था तो मैंने किया नहीं है तो मैं अपने मैंने सोची रही थी मैं मैंने का मैं अपने हिसाफ से और यही मैंने दूसरा हैंकी टेक दूसरा फोल्ड कर दिया तो दूसरी साइट से मैं ऐसी करूंगी और दूस ले जाते थे बच्चों के साथ इस तरह मेला कि जो दूसरा वाला है श्टेप किया था मैंने वे से टनके हम ले जाते थे आम लग यह बारी को नहीं करते थे दोब अस्तरों अए उस तरह मैं टांगती थी और इस साइड टांगते थे ता कि निकालने में हैंकी आसान हो जाए और फटक से बच्चों के साथ चाहिए होता था तो बार-बार जैसे मालब बच्चे आ जाते हैं खाना खाके कहीं किसी पार्टी में चले गए बच्चे आ गए खाना खाके ममी मेरा मुँँ पोच दे तो मेरे पहले से ही आदत नहीं है कि पल्ले से बच्चों का मुँँ पोच ओ मैं अपने पास हंकी रखते थे हां और हमने मला यहां से निकाला फटक से और अपने बच्चों का मुँँ पोच दिया और खुद भी जैसे किसी पार्टी में चले गए हमारे याँ पंगित में खाते हैं उत्राखंड में पहले पंगितों में खाते थे आप तोचलो มें सभी लोग stat Daewoo में ऊच्छाट ने लेकिन कुर्शि में चैबल में लेकिन पहले हमारे time पे पंगीत होती थी निचे जमीन बएट के खाना काते थे साधी व्यां में अभी भी है अभी काफी लोग मया पंगे तो हाथे कई हुआ आप लोगों के सारह से कर दिए हैं तो आप लोगों के सारं अशका मैं मैं आसे खालू। आप लोगों के साथ सेर कर देती हूं इस वाली वीडियो को और फटक से निकाला बच्चों का मुझ फोचा और अपना भी है तो इस तरह मेरी हैंकी टैक हो गया और अभी यहाँ पर मैं बोल रहे हूं कि हम फटक से निकाल के अपने हाथ पह, अपने हात भी जैसी हम भी लोग जाते थे, सादी ब्याम है तो अपना भी हमहेंकी लेकी जाते थे मलब आदत नहीं है पहले से ही नहीं है मेरी आदत कि जैसे मलब लोग साड़ियों पे धोती पे और ऐसी पोज देते हैं कहीं तो मेरी पहले से आदत नहीं है मेरी मम्मी बोलती थी ऐसे नहीं पोजते हैं बच्चे तो इस तरह हम अपने पारुमाल रखके जाते थे तो यह वैस इसी तरह रखती थी मैं और तरो कोई आ गया था मैं लिए कौई कौन मेरे मैं क कोई फ्रेंड उन आ गएते तो मैं अंदर आय यहांपे मेरा मुझे दिख रहा अंदर-वाली कम्रे में wenne camera लगाया तो मुझे नहीं बैख camera से बना रही थी ने मैं तो मुझे नहीं पता था कि ये ऐसी मुद नहीं दिखा दा मेरा तो दोस्तों मैं आज आज ये video funny video बनाई है आप लोगों को कैसी लगी मैंने enjoy के लिए बनाई ये video तो हम लोग इस तरह टांगते थे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ और यहां पर देख लीजिए कि मैं किस तरह हैंकी टैग करती थी और कि आप लोगों को अच्छी लगी तो मुझे जरूर कमेंट करना कैसी लगी आपको मेरी वीडियो तो ऐसा ही रुमाल होता था हमारे पर ज़ता तर ऐसे ही रूमाल होती थे तो यह टावल तो बाद में मला ये बाद में लाने बैठी मैं जब मैं खुद मार्केट जाने बैठी तो मैंने मला की देखती थी मैं जो अच्छे लगते थे फिर उनको तब खरीती थी लेकिन जब मला जब नए-एं होते हैं नए-एं कहां जाती हैं मार्केट नहीं जा पाती हैं जब बच्चे हो जाते हैं तो उसके बाद पता चलता है कि क्या क्या चाहिए हमें तो इस तरह मैं अपने हैंकी अपने साथ रखती थी अपने बच्चों के लिए और अपने लिए जैसे गारी में सपर कर रहे हैं तब के लिए औ सब्सक्राइब भुण मैं आपhmm वेडियोkov कर सकते हैं जो सब्सक्राइब करना ताकि मेरी हर वीडियो आको पास पहुंछ आए भाई झाल्य में.